नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव, मैं आपका आचार्य देव। आज इस वीडियो पे चर्चा करेंगे मृगशिरा नक्षत्र। मृगशिरा नक्षत्र पांचवा नक्षत्र, छठवां नक्षत्र है मृगशिरा नक्षत्र। यह वृषभ राशि और मिथुन राशि दोनों में चलता है, ठीक है ना। इसके दो दो आधार स्तंभ जो है दोनों राशियों को सपोर्ट करने वाले हैं, आधार स्तंभों पर चलने वाला है। आकाश पथ पे देखें तो तिरपन बीस से छाछठ चालीस तक का जो क्षेत्र है वो मृगशिरा नक्षत्र का क्षेत्र है। इस नक्षत्र पे जो ग्रह का राज्य है उसका नाम है मंगल। तो मंगल का नक्षत्र है, मंगल का प्रथम नक्षत्र है। यह वृषभ राशि और मिथुन राशि दोनों राशि का प्रतिनिधित्व करता है, या दोनों राशि में चलता है। अतः इस पे बुध और शुक्र का भी प्रभाव आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरह से इस नक्षत्र पे तीन ग्रहों का मोटा मोटा प्रभाव मिलेगा। एक तो मंगल का मिलेगा क्योंकि मंगल इसके स्वामी हैं, दूसरा या वृषभ राशि में चलता है तो शुक्र का प्रभाव मिलेगा, और तीसरा या मिथुन राशि में चलता है तो बुध का प्रभाव मिलेगा। मृगशिरा का सीधा सीधा मतलब होता है कि मृग का सिर हिरण के सिर जैसा दिखाई देता है। इसकी जो शक्ति है प्रीणन शक्ति, संतुष्टि। अगर इसको संतुष्टि मिल जाए तो ये शक्ति है, लेकिन इसको संतुष्टि मिलती नहीं। चार तारे हैं और जो चार तारों का समूह है ऐसा बनता है कि हिरण के सर जैसा दिखता है। दो पद वृषभ, दो पद मिथुन में बराबर गोचर करते हैं, इसलिए थोड़े से चंचल हैं, कंसंट्रेशन कम है, एकाग्रता कम है, थोड़ा चौकन्नापन है। हिरण को देखिए, थोड़ा सा चौकन्ना रहता है, कब कहाँ क्या हो जाए तैयार रहता है। लेकिन एक और चीज़ है कि हिरण चौकन्ने के साथ साथ फिर ये नेचर में आ जाता है कि व्यक्ति एक जगह कंसंट्रेट नहीं हो पाता, एकाग्र नहीं हो पाता। तो ये चौकन्ना जो है, चौकन्नापन जो है ना, ये भय की वजह से है, ये संदेह की वजह से है, ठीक है ना। एक एकमात्र ऐसा नक्षत्र है जिसके पास कस्तूरी है। अच्छा, इस वीडियो पे हम आपको मृगशिरा नक्षत्र के कर्म और व्यवसाय के बारे में बताएंगे, साथ में धन संपदा, लव लाइफ, मैरिज, नौकरी, उपाय के मंत्र, संतान कैसी होगी, जीवन साथी कैसा होगा, पिता माता के बारे में सारी महत्वपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो पे दी जाएगी।
लेकिन आपसे विनम्र अनुरोध है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो आप देखेंगे डेफिनेटली आपको पसंद आएगा। आप ज्योतिष सीखना चाहते हैं, लोग जो जो लोग ज्योतिष सीखना चाहते हैं उनके तक यह जरूर शेयर करिएगा। आप वृषभ राशि में पैदा हुए हैं और आपका चंद्रमा मृगशिरा में चल रहा है, मिथुन राशि में चल चल रहे हैं और आपका चंद्रमा मृगशिरा में है, तो यह वीडियो आपके और आपके उन मित्रों के लिए बना हुआ है, ठीक। तो शेयर जरूर करिएगा। थोड़ा वीडियो लंबा होगा, इसलिए जब आप थक जाइएगा तो आराम से एक कप चाय बना के पीजिएगा, वहीं पे रोक दीजिएगा, पानी पीजिएगा, फिर देखिएगा, लेकिन पूरा डिटेल में देखिएगा। तो अब इस नक्षत्र पे जो देवता हैं, देवता चंद्र महाराज को दिया गया है। अब देखिए दो तरह की स्थितियां आ गई, मंगल और चंद्र। मंगल और चंद्र क्या हैं? लक्ष्मी योग के कारक हैं। ऑलरेडी इस नक्षत्र में चौकन्नापन है, नक्षत्र में भय है, नक्षत्र में शक है, शीघ्रता है, और चंद्रमा उस शीघ्रता को और बढ़ा देगा, क्योंकि चंद्रमा जल तत्व को लेकर चल रहा है। जल क्या है, थोड़ा सा भी हवा चला, हिलना शुरू। इस पे माता पार्वती को भी देवत्व प्राप्त है, ठीक है ना। माता पार्वती भी इसके देवत्व को स्थापित करती हैं। और यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है कि जो मृग का सिर है ना, ये अपने आप में बहुत कुछ कहता है। मृग भगवान राम के जो जीवन में मृग है ना, वो उनके परेशानियों का जड़ है। आदिशक्ति जगदम्बा माँ सीता स्वर्ण मृग की इच्छा व्यक्त करते हैं और उस स्वर्ण मृग को लेने गए भगवान राम के सभी जो मूल कारण जगत में दिखाई देते हैं, स्वर्ण मृग ही तो था। इस तरह मृगशिरा नक्षत्र वाले लोगों के जीवन में जो स्वर्ण मृग या मृग मारीचिका की पीछा करने की जो प्रवृत्ति है, वो उनको कठिन समय, कठिन संघर्ष में डाल देती है। मृग की तरह भागने की जो प्रवृत्ति है वो कठिन संघर्षों में डाल देगी आपको। शास्त्रकार ये कहते हैं कि मृगशिरा नक्षत्र में ही भगवान शिव और भगवान माता पार्वती का विवाह संपन्न हुआ था। तो यह एक तरह से शिव शक्ति का आरंभ है, ठीक है ना। और मृगशिरा की एक और कहानी है कि जब रोहिणी में आ, सरस्वती जी पिता से बसने के लिए जंगल में, या जो कथा है कि क्यों जिन्होंने पिता नहीं बनाने वाला निर्माता है, तो ज्ञान जो है, जब ज्ञान को प्राप्त करने की आप तरीके बदल दो तो ज्ञान आपसे दूर होने लगता है, और ज्ञान को आप जबरदस्ती प्राप्त करना चाहो तो वो प्राप्त नहीं हो सकता। अतः ज्ञान को बलात् आप लेना चाहोगे तो फिर भगवान शिव का रुद्र रूप प्रकट होगा और आपका मस्तक काट दिया जाएगा।
सरस्वती मतलब ज्ञान। ज्ञान को श्रद्धा के अनुसार आप ग्रहण कर सकते हैं। ज्ञान को बलात्कार माने बलात् नहीं ले सकते कि हम नहीं जबरदस्ती ले लेंगे, छीन लेंगे। ज्ञान छीनने की चीज नहीं है। और यहाँ पे ब्रह्मा जी वही चाहते थे कि बलात् छीन ले, मतलब बल के द्वारा छीन ले, इसलिए भगवान शिव को यहाँ पे आ, थोड़ा सा हस्तक्षेप करना पड़ा। और शास्त्रकार ये कहते हैं कि फिर उनका एक सर मस्तक से मतलब धड़ से अलग कर दिया गया, चार सिर थे, तीन सिर रह गए। तो ये भी कहानी है कि आपको जो कुछ प्राप्त करना है सिस्टम से प्राप्त करना है, बलात् प्राप्त करने की कोशिश करेंगे तो आपका सिर काट दिया जाएगा। अब यहाँ पे सर ना काटा जाएगा, दंडित किया जाएगा। कस्तूरी को छुपा कर चलने वाला एकमात्र नक्षत्र है जिसके पास कस्तूरी है। तो अगर आप कंसंट्रेट रहे, आप एकाग्र रहे अपने आप में, तो कस्तूरी प्राप्त कर सकते हैं। अर्थात आप जीवन में बहुत बड़े रिसर्चर हो सकते हैं। कस्तूरी का क्या मतलब हुआ? आपके नाभि में कस्तूरी थोड़ी ना है, वो तो हिरण के नाभि में रहता है। तो आप रिसर्चर हो सकते हैं, जो संसार जिसकी महक से सम्मोहित हो सकता है वो ज्ञान आप दे सकते हैं। आपकी जो लेखनी होगी वो इतने नवीन ज्ञानों को देने वाली होगी कि आने वाली पीढ़ियों का उद्धार हो जाएगा। इस चीज को यहाँ पे कस्तूरी बताता है। चंद्रमा, मंगल, मृगशिरा, बुध का प्रभाव, ठीक। तो एक तरह से आप देखें तो चंद्र, गुरु पत्नी और फिर बुध, ये भी कहानी यहाँ पे आके जुड़ती है। अब अगर इसका भावार्थ आप गूढ़ार्थ लेना चाहें, कौन सा गूढ़ार्थ, तो चंद्रमा जब, चंद्रमा मतलब मन, गुरु, गुरु मतलब ज्ञान और पत्नी मतलब हृदय, पत्नी मतलब हृदय, पत्नी मतलब उसका सूक्ष्म तत्व। जब चंद्रमा गुरु के सूक्ष्म तत्व को प्राप्त करेगा तब बुद्धि की उत्पत्ति होगी। गुरु के वाय फलक पे अगर आप रुके हुए हैं तो आपकी बुद्धि तीव्र नहीं होगी। आपके गुरु के अंतः फलक तक जाना होगा तब आपकी बुद्धि तीव्र होगी, तब आप बुद्धिमान हो, बुद्धिमान बनेंगे, तब आपके अंदर बुद्ध प्रकट होगा। यहीं से बुद्ध देवता की उत्पत्ति की बात कही जाती है, ठीक। विवाह के लिए यह नक्षत्र शुभ नहीं है क्योंकि मंगल इसके कारक हैं, इसलिए जाति इसकी किसान है, अतः मेहनती है, खेतीबाड़ी से फायदा होता है। लिंग शास्त्रकार कहते हैं कि थोड़ा नपुंसक में आता है, इसलिए आ, संतान के आगे बढ़ने के लिए शास्त्रकार मना करते हैं। दिशा दक्षिण दिशा है, दक्षिण मतलब शक्ति की दिशा, दक्षिण मतलब दक्षता की दिशा, दक्षिण मतलब दक्षिणा की दिशा, और दक्षिणा लेने का अधिकार उसी को है जिसके अंदर दक्षता हो, दक्षता से ही दक्षिणा बनी है। शरीर पे नेत्र पे इसका प्रभाव ज्यादा रहता है, इसलिए मृगशिरा वालों के नेत्र थोड़े से चलायमान रहते हैं, नेत्र चंचल रहते हैं।
स्वभाव जो आप देखेंगे तो स्वभाव थोड़ा सा इनका प्रतिभा संपन्न होता है, खोजी होते हैं, थोड़े शर्मीले और संकुचित स्वभाव के होते हैं। गुण जो है थोड़ा सा तामसिक होता है। तत्व पृथ्वी तत्व को लेकर चलते हैं, गण जो हैं देव हैं, और यह नक्षत्र थोड़ा सा मृदु नक्षत्र शास्त्रकार कहते हैं। गोत्र इसके पुलस्त हैं। विवाह व कठिन कार्य करना इस नक्षत्र में मना किया जाता है कि ना किया जाए, ठीक है ना। इसके कार्य क्षेत्र को देखें तो कार्य क्षेत्र के पहले मैं आपको कुछ और चीजें बताऊं। तो कद काठी की बात करें, मैं आपको कर्म व्यवसाय, पहले कर्म व्यवसाय की बात करते हैं, फिर कद काठी की बात करते हैं। तो कर्म व्यवसाय में आप जो है, चूंकि इस नया नक्षत्र हिरण का सिर जैसा है और इसमें काटना आता है, तो कर्म व्यवसाय की अगर बात करें तो शास्त्रकार ये कहते हैं कि काटने उठने का काम जो है वो आपके जीवन में आता है। बत्तीस वर्ष के बाद व्यवसाय के फलने फूलने की संभावनाएं पैदा होती हैं। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बात करें तो दोनों का स्वास्थ्य अच्छा ही होता है। तो दर्जी का काम करना, वाद्य यंत्र का काम करना, संगीत का काम करना, भूमि भवन का काम करना, संगीत इस नक्षत्र वालों को बहुत ही रुचिकर होता है। एक पंक्ति आपको नीति शास्त्र में लिखी मिल जाएगी कि कुरंग मातंग पतंग भृंग मीना हता पंचभिरेव पंच एका प्रमादी शकतम न हन्यते या सेव्यते पंचभिरेव पंच आशा सकतम किम न हन्यते। मतलब ये सारे जीव एक एक प्रमाद के कारण मारे जाते हैं। तो हिरण का प्रमाद क्या है? अच्छा संगीत सुनना, मतलब कान का कच्चा होना, संगीत सुनने का प्रमाद है। कोई भी चीज जब ज्यादा बढ़ जाए तो उसको प्रमाद या नशा बोलते हैं। थोड़ा बहुत संगीत सुनते हैं अच्छा है, तो संगीत सुनने का शौक होता है। इसलिए संगीत और संगीत के जो सहायक चीजें हैं उसमें आपको डेफिनेटली लाभ होगा। वाद्य यंत्रों से आपको लाभ होगा। मंगल का प्रभाव इसलिए भूमि भवन से लाभ होगा। प्रदर्शनी वाले जितने रोल हैं, प्रदर्शन वाले रोल हैं, उसमें आप फायदा पाएंगे। पशुपालन का ये चूंकि मृग का है तो पशु से रिलेटेड, देखिए पशु से रिलेटेड द सेंस उस समय पशु और कृषि, यही दो आधार स्तंभ थे जीविकोपार्जन के। पशु और कृषि ही दो आधार स्तंभ थे जीविकोपार्जन के, इसलिए शास्त्रकारों ने ये पशु और कृषि को इसमें ऐड कर दिया है। और ऐसा नहीं है, कृषि से रिलेटेड मतलब खान पान से रिलेटेड जितनी चीजें हैं उसमें आप लाभ प्राप्त करोगे, ठीक।
भूमि भवन वाहन से संबंधित जितने भी कार्य हो सकते हैं, सभी काम आप करिए, डेफिनेटली आपको लाभ मिलेगा, कोई डाउट ही नहीं है। पशुपालन का काम करना है, पशुओं के डॉक्टर आपको बनना बन सकते हैं। अब मृग एक जगह से दूसरी जगह भागता रहता है तो घूमने फिरने का काम कर सकते हैं, टैक्सी का काम कर सकते हैं, टैक्सी ड्राइवर बन सकते हैं। मृग खाता पीता क्या जंगल में रहता है तो घास खाता है, फल खाता है तो फल का काम आप कर सकते हैं, फल के आप विक्रेता हो सकते हैं। और यह नक्षत्र अब चूंकि थोड़ा सा देखेंगे ना तो यह नक्षत्र कस्तूरी देने वाला है, तो जौहरी का काम भी आप कर सकते हैं। ठीक, फोटोग्राफी शुक्र का प्रभाव है, इसलिए आप फोटोग्राफी कर सकते हैं। हलवाई का काम, टेंट का काम ये शुक्र के प्रभाव होने की वजह से कर सकते हैं। वहीं ये प्रथम और द्वितीय नवांश में इस तरह के काम आप करते हुए दिखाई देंगे, प्रथम और द्वितीय नवांश में। वहीं पे तृतीय और जो चतुर्थ नवांश है उसमें थोड़े से आपके कर्म व्यवसाय बदलेंगे। तो तृतीय और जो चतुर्थ नवांश है उसमें विद्युत के उपकरण, क्योंकि यहाँ बुध का प्रभाव ज्यादा आ गया ना, बुध की मिथुन राशि आ गई और मंगल का प्रभाव आ गया, बुध वायु तत्व को लेकर चलता है, तो विद्युत उपकरण हो गए, टेलीफोन हो गए। बुध चलने का है, बुध एक जगह से दूसरी जगह संचरण करने का है, तो डाक विभाग हो गए, डाकिया हो गए, निरीक्षक के जितने भी काम होते हैं वो हो गए, परीक्षक अनुसंधानकर्ता, अनुसंधान का काम करने वाले हो गए, जासूस आप बन सकते हैं, आप गाइड बहुत अच्छा बन सकते हैं। ऐसे बच्चों को मॉनिटर बना दीजिए, पूरे स्कूल की व्यवस्था अच्छी रखते हैं। और गुरु का प्रभाव आया तो आप एक अच्छे पंडित बन सकते हैं, अच्छे एस्ट्रोलॉजर बन सकते हैं, खासकर अंक शास्त्र को जानने वाले आप बन सकते हैं। आप ऑडिटर हो सकते हैं, लेखाकार हो सकते हैं, कंप्यूटर में आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं, सेल्समैन, खासकर ये सेल्समैन और जो दलाली वाला काम है ना, बहुत सुंदर है। तो कमीशन एजेंट का काम अगर आप करते हैं तो बहुत अच्छा होगा। पर्सनालिटी में देखें तो वे ऑफ टॉकिंग आपकी डेफिनेटली अच्छी है, इसलिए आप कलाकार हैं। क्या हैं? कलाकार हैं। आपकी वाणी अच्छी है, दोहरा व्यक्तित्व है, इसलिए कला के क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में क्या चाहिए? दोहरा व्यक्तित्व ही तो चाहिए। तो दोहरा व्यक्तित्व को लेकर चलने वाली यह राशि है, अतः आप कला के क्षेत्र में भी बहुत सफलता प्राप्त करते हैं। थोड़ा सा मानसिक तनाव कभी-कभी ज़्यादा बढ़ जाता है क्योंकि परिस्थितियां कुछ ऐसी क्रिएट होती हैं और अंतर्मुखी हो जाते हैं। यह जब बुध पाप प्रभाव में जाएगा या इसका स्वामी अगर से फर्स्ट और सेकंड चरण में है, शुक्र पाप प्रभाव में जाएगा, तब इस तरह की चीजें जीवन में क्रिएट होंगी।
शास्त्रकार कहते हैं कि थोड़ा संकोची हो सकते हैं, खुद को अक्सर प्रूफ करते रहते हैं कि मैं ठीक हूँ, मैं अच्छा कर रहा हूँ, तो खुद को प्रूफ करना छोड़िए। कार्य को बीच में छोड़ देने की प्रवृत्ति होती है क्योंकि बुध का बचपना है। मिथुन में क्या है, बुध परिपक्व नहीं होता। कन्या में बुध बहुत परिपक्व होता है, बुध में मिथुन में बुध थोड़ा सा बच्चा होता है, तो थोड़ा सा बचपने के साथ काम चलता है, बचपना होता है। पराविद्या बहुत ही बेहतर तरीके से आप सीख सकते हैं। और जो ये हमारे शास्त्र आते हैं ना, तंत्र मंत्र ज्योतिष आध्यात्म, ये सब पराविद्या में आते हैं। तो पराविद्या बहुत अच्छे सीख सकते हैं। आध्यात्मिक गुरु की संभावना आपकी कुंडली बताती है। संगीतकार और संवाद के क्षेत्र में आप बहुत बेहतर काम करते हुए दिखाई देते हैं। आप अगर इस नक्षत्र में जन्म लिया है, आप महिला हैं, तो शास्त्रकार कहते हैं कि आप दुबले पतले हैं, बहुत मोटे नहीं हैं, स्वभाव से होशियार हैं, थोड़ा सा फास्ट हैं, फुर्तीले हैं, थोड़े से स्वार्थी हैं, गुस्सा आने पर श्राप दे देते हैं, जाओ तुम्हारा ये हो जाए, तुम्हारा वो हो जाए। शिक्षित हैं, कला का सम्मान करने वाले हैं, कला के प्रेमी हैं, अपने पति पर विशेष प्रेम करने वाले हैं, गहनों और कपड़ों को लेकर काफ़ी भाग्यशाली होते हैं और गहने कपड़ों में विशेष रुचि होती है, तो थोड़ा सा मिथुन का प्रभाव होने से सजना संवरना बनना, लोगों को दिखाना, लोगों को दिखाने की इच्छा होती है। इस नक्षत्र में जो महिलाएँ हैं उनका ये मानना होता है कि वो जीवन साथी को बस में रखें, कहाँ, अपने काबू में। इसी नक्षत्र में नहीं, 80% आजकल तो यही होता है कि बस में कर लो, उनको ही अपने आ, पास पैसे रखो और उनको ही मंथली खर्चा दो। ये ज़्यादातर लोगों की एक आ, वो समय की बात है, जब बुरे वक्त आता है तो इस तरह की इच्छाएं जन्म ले लेती हैं। ज़्यादातर दबाव बनाने की वजह से अगर राहु का प्रभाव आया, केतु का प्रभाव आया, तो फिर तलाक संबंधी स्थितियां भी जीवन में बन जाती हैं, ठीक है ना। लेकिन अब आपके हम बात करेंगे कर्म क्षेत्र के बाद धन संपदा की स्थिति क्या है। तो धन संपदा के लिए आपकी कुंडली में बुध देव अगर अच्छे हैं तो आपको जीवन में पर्याप्त मात्रा में धन संपदा प्राप्त होती है। मंगलदेव आपकी कुंडली में नीच के नहीं है, मंगलदेव आपकी कुंडली में अच्छे हैं तो निश्चित रूप से आपको धन संपदा की प्राप्ति होगी। या चूंकि पांचवा नक्षत्र है, ठीक है ना, तीन दो पाँच एक छठवां, छठवां नक्षत्र है, पांचवा ही नक्षत्र है, सॉरी पांचवा नक्षत्र है, तो धर्म अर्थ काम मुक्ति फिर स्टार्ट हो गए। तो पांचवा नक्षत्र होने से अब आप क्या है, पांचों जो इंद्रियां हैं उनको कंट्रोल में करके अगर आप चलें तो बहुत ज़्यादा आपको फायदा होगा। और वो कंट्रोल में नहीं रहेंगी तो फिर आपको बहका देंगे, फिर आप भटक जाएंगे, फिर आप मृग के सिर जैसे हो जाएंगे, फिर आपको परेशानी आनी शुरू हो जाएगी। देखिए आपके अंदर धन कमाने की योग्यता तो बहुत अच्छी होती है, धन कमाने की योग्यता कूट कूट के भरी होती है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि आप कंसंट्रेट ही नहीं हो पाते, एकाग्र ही नहीं हो पाते। एक जगह आप काम करते हैं, वहाँ पे काम थोड़ा सा अच्छा स्टार्ट हुआ, कुछ रुका नहीं है, छोड़ते हैं, कोई दूसरा काम करते हैं।
तो ये जो आपकी आदत है ना, अगर इसको आप परिवर्तित कर सकते हैं तो जीवन में बहुत सफल होंगे। धीरज रखना और कूटनीति से काम लेना सीखना होगा आपको। धीरज रखना पड़ेगा और कूटनीति से आपको काम लेना सीखना ही पड़ेगा। अगर आप ऐसा करते हैं तभी बड़ी सफलताएँ प्राप्त करेंगे, वरना छोटी सफलताओं में अपने आप को आप सीमित करके रह जाएँगे। तो अगर आप बड़ा करना चाहते हैं तो आज से ही अपने नेचर में इस परिवर्तन को लाएँ। परिचितों की एक बड़ी संख्या आपके पास होती है, लेकिन जब वो जरूरत पड़ती है तब परिचित काम नहीं करते। ऊर्जावान लोगों के साथ रहना पसंद करते हैं और लंबे समय तक उनके साथ चलना पसंद करते हैं। अपनी प्रशंसा और पहचान से आपको अत्यंत खुशी मिलती है। ये सभी के अंदर स्वाभाविक गुण होता है। कौन नहीं चाहता भाई, स्त्रोतम कस्य न तुष्टय, स्तुति गान किसको अच्छा नहीं लगता, सबको अच्छा लगता है। निरंतर कोशिश भी करते हैं इन लोगों की शॉपिंग पे और रोमांचक जो मुका होते हैं ना, रोमांच, जहाँ पहाड़ों में झूलना, रोमांच का काम करना, उस पर पैसा खर्च करने में बड़ा आनंद आता है। कई बार बिना सोचे समझे पैसा खर्च कर देते हैं, या किसी ने उनको कुछ कह दिया कि सर ऐसा करिए, ये कर लेंगे तो जीवन में इतना अच्छा होगा, तो ज़्यादा विचार विमर्श किए पैसा खर्च कर देते हैं, जो कि फिर परेशानी का एक सबब बन जाता है। ठीक है ना, एक सबब बन जाता है परेशानी का। तो पूरा अधिकार अपने परिवार पर पूरा प्रेम और पूरा अधिकार देने वाले हैं। हिरण को देखो, अपने परिवार को बहुत प्रेम देता है। कभी न कभी दूसरों के व्यवहार जो होता है वो परिवार या दूसरों के लिए कष्टकारी होता है, थोड़ी चंचलता होती है, थोड़े गुस्सा जल्दी आ जाते हैं और गुस्सा जल्दी भूल भी जाते हैं, किसी को बात कहते हैं तो भूल जाते हैं। अच्छा व्यवहार करने लगते हैं, लेकिन आपकी जो कही हुई बातें हैं ना, उन लोगों के मनोमस्तिष्क में है, लोग तो नहीं भूल रहे हैं ना, आप भूल गए लेकिन लोग उसको याद रखेंगे। तो मंगल का प्रभाव होने की वजह से आप मिलिट्री में भी जा सकते हैं, पुलिस में जा सकते हैं, खेल कूद या भाग दौड़ के जितने भी काम है, फिजिकल एक्टिविटी में आप बहुत अच्छा प्रदर्शन करते हुए दिखाई देंगे। आप धनवान हैं क्योंकि उन्हें काम करना पसंद है। क्या पसंद है? काम करना पसंद है, इसलिए आप डेफिनेटली धनवान धनवान हैं। आपके लिए शास्त्रकार कहते हैं कि कौन सा काम आपके लिए करें जिससे आपको बेहतर परिणाम मिले, ठीक है ना। तो बेहतर परिणाम के लिए आपका काम, तो काम नहीं, उपाय, काम तो मैंने बता दिया, उपाय। अब मृगशिरा नक्षत्र के जातकों के लिए भगवान शिव की आराधना करना अत्यंत श्रेष्ठ परिणाम देने वाली है। किसकी? भगवान शिव की। और भगवान शिव में भी रुद्र की उपासना करना आपके लिए बेहतर परिणाम है, क्योंकि रुद्र की वजह से ही एक सिर काटा जाता है। तो ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। एक माला रोज जाप करना शुरू करिए, अच्छा रहेगा। जब भी आपको मौका मिले, खैर का पौधा आ, मंदिर में, धर्म स्थान में या ऐसी जगह लगाएँ जहाँ पे ज़्यादातर लोग उसका उपयोग कर पाएँ, ज़्यादातर लोग उपयोग करें तो आपके लिए लाभकारी होगा।
और आपके लिए महत्वपूर्ण चीज़ें बताएँ कि आपको देखिए, एक तो ये हो गया कि आपको ऐसा कर्म करना चाहिए। अब आप पाँचवें नक्षत्र में पैदा हुए हैं तो आप पंद्रहवें नक्षत्र को पकड़ लें। कौन से नक्षत्र को? स्वाति नक्षत्र को। मृगशिरा में पैदा हुए हैं तो शास्त्रकार पहले लाइन में बोलते हैं दर्जी हो जाइए, ठीक है ना, काटना शुरू करिए। स्वाति का काम क्या है? सिस्टम से काटना। जिस भी नक्षत्र में आप पैदा हुए हैं उससे जो दसवां नक्षत्र होगा वो आपको बहुत सपोर्ट करेगा आपके कर्म और व्यवसाय के लिए। जो नौवां नक्षत्र होगा वो आपके भाग्य में उन्नति के लिए आपको सपोर्ट करेगा। जो पांचवां नक्षत्र होगा वो प्रेम देगा, जो चतुर्थ होगा वो सुख देगा। ये एक सिस्टम है, इसको आपको समझना होगा। तो आप जब कर्म व्यवसाय में अगर यहाँ पे सफलता नहीं प्राप्त कर पा रहे हैं तो कर्म व्यवसाय स्वाति का पकड़िए। स्वाति क्या है? स्वाति भी कटिंग करने का नक्षत्र है। स्वाति एक डॉक्टर है। तो अगर आपका कर्मा का स्वामी जाके स्वाति में बैठ जाए, शतभिषा में बैठ जाए, आर्द्रा में बैठ जाए, तो आप एक अच्छे अश्विनी में बैठ जाए तो आप एक अच्छे डॉक्टर बनेंगे। और काटना काम डॉक्टर का भी है, ठीक। तो स्वाति का प्रभाव लेंगे अगर आप, तो आपके कर्म क्षेत्र में विकास होगा। आप मृगशिरा में पैदा हुए हैं, ठीक है ना, तो अब आपको जो एनर्जी मिलेगी मृगशिरा में पैदा होने के पश्चात, वो थोड़े से केतु की एनर्जी मिलेगी। किसकी मिलेगी? केतु की एनर्जी मिलेगी। दो चरणों में आपको बुध की एनर्जी मिलेगी और उसके पश्चात आपको केतु की एनर्जी मिलेगी। तो आपका जीवन साथी, आप प्रथम और द्वितीय चरण में उत्पन्न हुए हैं तो डेफिनेटली आपका जीवन साथी आपसे ज्यादा बुद्धिमान है। वो आपकी एनर्जी को सिस्टमेटिक तरीके से ले जाना चाहता है। वहीं पे आप अगर तृतीय और चतुर्थ चरण में पैदा हुए हैं तो आपके तुला और वृश्चिक नवांश मिलेगा। अब तुला थोड़ी भ्रमण प्रिय नवांश है, इसलिए तुला को कंट्रोल करने के लिए आपको केतु का प्रभाव लेके आपका जीवन साथी प्रकट होगा, जिद्दी होगा, डेफिनेटली जिद्दी होगा। क्योंकि देखिए आपका जन्म चार चरणों में से किसी में भी हो सकता है, चार चरणों में से किसी में हो सकता है, इसलिए मैं मोटा मोटा बता रहा हूं। तो प्रथम दो चरण में है तो जीवन साथी आपसे ज्यादा समझदार है, आपसे ज्यादा हेल्पफुल नेचर का है और हेल्प करते हुए जाएगा। लेकिन चतुर्थ तृतीय चरण में पैदा हुए हैं, डेफिनेटली जिद्दी होगा, उसकी बात मानना ही पड़ेगा, तब वो आपको अपने बस में करने की कोशिश करेगा। यहाँ आप इस तरह की चीजें होंगी। फर्स्ट सेकंड में आप हैं तो आप ही उसको बस में करने की कोशिश करेंगे। लव लाइफ, आपकी लव लाइफ कैसे जाएगी? तो लव लाइफ के लिए अगर आपके लिए देखें तो लव लाइफ आपकी ठीक जाएगी, ठीक है ना। ठीक जाने के पीछे कारण है कि आपके लव लाइफ में स्वाति नक्षत्र है। राहु की उपस्थिति, राहु की उपस्थिति आपके जीवन में बताएगी कि आपको प्रेम में धोखा मिलेगा या प्रेम में धोखा खाओगे। ज्यादातर अगर राहु पॉजिटिव नहीं हुआ तो आप प्रेम में धोखा खाएंगे। याद रखिएगा, मृगशिरा के बाद आर्द्रा नक्षत्र आता है और मिथुन में आप आ गए हैं तो आर्द्रा का प्रभाव लेंगे और शतभिषा का प्रभाव लेंगे, साथ में स्वाति का प्रभाव लेंगे। प्रभाव तो लेना पड़ेगा।
जिस भी माहौल में आप रहते हैं उस माहौल का असर तो आपके ऊपर पड़ेगा। तो प्रेम में धोखा मिलने की पूर्ण संभावना है। संतान भी जो आपकी होगी तेज तर्राक तो होगी, लेकिन संतान आपका सपोर्ट करे ऐसा जरूरी नहीं है। मृग के बच्चे कहाँ मृग के पास रहते हैं, वो भी खेलते कूदते निकल जाते हैं। तो ऐसा प्रभाव रहेगा आपके पास। आ, भाग्योदय के लिए आपको क्या करना चाहिए, ठीक है ना, जिससे आपका भाग्योदय हो। तो भाग्योदय के लिए आपको फिर राहु के ही प्रभाव में जाएगा, शतभिषा में जाना पड़ेगा, शतभिषा नक्षत्र में जाना पड़ेगा। तो कदम्ब का पौधा लगाना आपके लिए श्रेष्ठ परिणाम देने वाला होगा। कदम्ब का पौधा लगाना श्रेष्ठ परिणाम देगा। भगवान कृष्ण को कदम्ब के पुष्प चढ़ाना श्रेष्ठ परिणाम देने वाला होगा। या आपके जो भी इष्ट हैं उनको कदम्ब का पुष्प चढ़ाना आपके लिए श्रेष्ठ परिणाम देने वाला होगा। तो ये एक मोटी मोटी बातें। एक और खास बात आपको बता दूं क्या कि आप आ, का जन्म जो है मृगशिरा में क्यों हुआ है। तो विशेष चीज़ों को लेके आप पिछले जन्म में जब आपका जन्म हुआ था तो व्यापना शक्ति आपके पास थी, आ, लेकिन आप जो है सही से कंसंट्रेट नहीं हो पाए, इसलिए वहां से उठा के आपको मृगशिरा में डाल दिया गया। इस पे एक स्वतंत्र वीडियो बनाऊंगा तो वहां डिटेल में बताऊंगा, नहीं यहाँ वीडियो अन्य ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तभी तक आप चैनल पे हैं उसके लिए आपको धन्यवाद। आशा करता हूँ कि चीज़ें आपको समझ में आई होंगी, जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। तो प्रणयन शक्ति, संतुष्टि शक्ति लेके चलते हैं। अगर आप संतुष्ट हैं तो जीवन में फिर आपके मार्ग में कोई परेशानी नहीं है। चार तारे लेके चल रहे हैं। पार्वती माता की कृपा है, चंद्रमा की कृपा है, तो पार्वती और चंद्रमा की कृपा के लिए उनके मंत्रों का जाप करते रहिए। भगवान शिव के एक मंत्र माला रोज मंत्रों का जाप करते रहिए, श्रेष्ठ परिणाम मिलेगा। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, राधे राधे। करते रहिए।